लौ अट्राक्शन कैसे काम करते हैं? कि आपका जीवेन एक खास तरह से हो, आप पॉजटिव सिगनल भेज रहे हैं, ये बहुत बढ़िया है पर… किस को? ब्रहमान को, इस ब्रहमान को. किस दिशा में? उपर या नीचे? यही तो मैं पूछ रही हूँ, लौ अफ अट्राक्शन कैसे काम करता है? यहा? चाहे दो चुमबकों या फिर दो ऑपचिट्स त्री पूरुष हों या… या किसी भी तरह से. लौ अफ अट्राक्शन हमेशा अपचिट्स के बीच होता है, है कि नहीं? उत्तरी धुरूफ से लेकर दक्षणी धुरूफ तक इस से लेकर उस तक ये उसी तरह काम करता है जी अब आप ब्रह्मांट की बात कर रही है तो इसका मतलब आप इस ब्रह्मांट के लिए एलियन है? ब्रह्मांट का हिस्सा हूँ अगर ब्रह्मान का ये हिस्सा है, तो फिर यहां ट्रैक करने की बाद कहां से आती है? तो फिर कैसे? क्यूं ये कहा जाता है कि आप अपनी नियती तै कर सकते हैं? आप कर सकती हैं, आप अपनी नियती तै कर सकती हैं, आपको करनी ही चाहिए, इंसान होने का यही मतलब है तो आप उनसे कुछ बहुत अलग नहीं कर रहे हैं, जो दूसरे प्राणी कर रहे हैं, वो पैदा होते हैं, वो बड़े होते हैं, आप होते हैं, वो बच्चे पैदा करते हैं, आप भी करते हैं, वो मर जाते हैं, आप मर जाते हैं, कुछ भी बहुत अलग नहीं, पर इन ही सिं आप यहाँ बैट कर ऐसे नहीं करेंगी, अब यहाथ वही करेगा जो आप चाहती हैं, मान लीजिए आप अपने विचारों को जागरूपता से चलाने लगें, अब आपके विचार वही करेंगे जैसा आप चाहती हैं, अगर आपके विचार वो कर रहे होते जो आप चाहती है तो आप खुद को कैसे रखती हैं? आनंद में या दुख में? आनंद में? जी. अगर आप आनंद में हैं, तब क्या आप खुशी की तलाश में जाएंगी? तो ये सब चीजें जो लोग सोचते हैं कि उनकी जिन्दगी की सबसे महान चीजें हैं, शांत रहना, खुश रहना, बखवास, आपके लिए कोई माइने नहीं रखेंगी, क्योंकि आप आनंद में हैं, पर आप उनसे ऐसा कह नहीं सकते, उन्हें बेज़ती महसूस होगी. आपको उनसे… आपको थोड़ा सूर में बोलना होगा. पर वास्तव में, अगर आपके विचार और भावनाएं, आप सहज स्थिती में आ जाएगी. पूरी तरह से सहज. अभी क्योंकि आप एक घात लगाए हुए टाइगर की तरह हैं, आपको हमेशा कुछ ना कुछ चाहिए होता है. यहां लेने के लिए कुछ नहीं है. अगर आप बस यहां बैठें, तो आपका जीवन पूर्ण है. अब य यहां तक के खुश रहना, या प्यार करना, या प्यार में पढ़ना, कुछ भी आपके लिए माइने नहीं रखेगा. क्योंकि बस यहां बैठें हुए, आप सबसे उंचे इस तरके सुख में हैं. अब आप ऐसे जीवन के साथ क्या करेंगी? स्वाभाविक है कि आप कुछ तक होजना चाहेंगी, जिसका अभी आपको बोध नहीं है. इस तरह से आध्यात्मिक प्रक्रिया शुरू होती है. इस तरह से आप अपने जीवन की बागडोर संभालते हैं. अब आपने कुछ चाहा और वो हो गया. मैं चाहता हूँ कि आप ये समझें, कि ज्यादतर लोग में वो जो चाहते हैं, उसका 90 प्रतिशत पूरा हो जाता है. ये बागी का 10 प्रतिशत है, जिसके वो शिकायत कर रहे हैं. हाँ? हलो? कैसा नहीं है? आपके जिन्दगी का 90 प्रतिशत वैसा हो रहा है जैसा आप चाहते हैं. 10 प्रतिशत के आप शिकायत कर रहे हैं. आप कभ थोड़ा भी आपको परिशान कर सकता है, मान लीजिए आपको 100 km गाड़ी चलानी है, 90 km आप सही से गए, जहां आप जाना चाहते थे, 90 km में आपका एक्सिडेंट हो गया, अभी भी ये ठीक नहीं हुआ, है ना, तो इसलिए वो शिकायत कर रहे हैं, मैं ये नहीं कह रहा कि व क्योंकि हमारे चार और परिस्थितियां होती हैं, हर एक परिस्थिती कभी भी बिल्कुल हमारे हिसाब से नहीं होगी, क्योंकि वो परिस्थिती बस मेरे बारे में नहीं है, उसमें कई सारे लोग शामिल हैं, कई सारी ताकतें शामिल हैं, जरूरी नहीं कि वो सब कुछ मेर अगर आपको गोल्फ खेलने को मिल रहा है खेलने को अगर ना भी मिले तो भी तो अगर मैं इसकी बात कर रही हूं तो जब तक चीजें आपके हिसाब से हो रही है और आप अपने रास्ते पर है और आप आनन्द में है ना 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 मैं यह नहीं कह रहा कि जब तक चीजें आपके हिसाब से होंगी तब तक आप आनन्द में होंगे अगर आप आनन्द में है तो फर्क नहीं पड़ता कि चीजें किस तरह से होती है वो जिस तरह भी हो आप तब भी आनन्द में है लेखिया असल में यह ऐसा है कि अपने आपको समभालना कठिन है, मेरा मतलब है, अच्छा आप इन सब लोगों को समभाल सकती है, कोशिश कीजी, नहीं मैं ये इसलिए कह रही हूँ, क्योंकि लोगों को ये समझ में नहीं आता कि उन्हें अपने आपको समभालना है, और वो समाच को और समुदाय को और अगर आप अपने आपको समभाल लें, तो फिर हम देखेंगे कि हमें इन सबी लोगों से कितना सहयोग मिलता है, अभी जब आप कहती हैं कि आप खुशी की तलाश में हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि आप चाहती हैं कि ये सब आपके हिसाब से काम करें, जब हम कहते हैं, अगर ये हो जाए तब मैं खुश रहूंगी, अगर वो हो जाए तब मैं खुश रहूंगी, तो उसका क्या मतलब हुआ कि दुनिया को, इस ब्रहमांड को आपके हिसाब से चलना चाहिए? नहीं, मैं ये नहीं कह रही, नहीं, मैं ये नहीं मानती कि ऐसा होना चाहिए, क्योंकि ये दूसरों पर condition थोपने जैसा होगा, कि उसे ऐसे चलना चाहिए मेरे हिसाब से, मैं ये कह रही थी कि ठीक है, उधारण के तौर पर एक बहुत basic सा example, कि कोई actor बरना चाहता है, या कोई क्रिकेटर बरना चाहता है, और मैं एक बहुत basic सा example ले रही हूँ, कि आप अपनी जिंदगी में क्या करना चाहते हैं, और आप, जादतर लोग नहीं कर पाते हैं, इसलिए मैं कह रहा हूँ, आप जो करने की कोशिश कर रही हैं, जब आप कहती हैं, कि मैं जो कर रही हूँ, वो हर किसी को पसंद आना चाहिए, तो एक तरह से आपको लोगों के मन को संभालना पड़ेगा, आप वही तो कर रही हैं, किसी तरह से आपके सिनमा द्वारा या जैसे भी, आप किसी तरह से उनके मन को संभालने की कुशिश कर रही हैं, और वो कर रही हैं, जो उन्हें पस आपको किसी चीज का तनाव नहीं है, कोई भी, कोई तलवार आपके सिर पर नहीं लटक रही, आप हर चीज पूरी तरह से शामिल होकर करेंगी, क्योंकि आपको परवा नहीं है कि क्या होगा, चाहे जो भी हो जाए, आप तब भी ठीक हैं, इतना आप जानती हैं, अब किसी को एक बड़े सरकस और करतब की तरह लगता है, उसे आप खुशी से खेल-खेल में करेंगी, सही, तो आप इस चीज को पूरी तरह से खारिश कर रहे हैं, कि law of attraction नहीं होता, इस तरह की कोई चीज नहीं होती, अरे होती है, मुझे यकीन है, बहुत से लोग आपकी तरह of attracted हैं, नहीं, वो वाला law of attraction नहीं, ये कि ब्रह्मान आपको वो दे जो आप चाहते हैं, पर खेर, नहीं, मैं पूछ रहा हूँ, ब्रह्मान कहां है, हम इस ब्रह्मान का ही एक हिस्सा है, जब आदियोगी से उन, साथ साधूों ने पूछा, जिने आज सब तरिशी कहा जाता है, उन्होंने पूछा, ब्रह्मान कहां से शुरू होता है, कहां खत्म होता है, कितना विशाल है, ये क्या है, तो आदियोगी हसे और बुले, मैं तुम्हारे पूरे ब्रह्मान को एक राई के दाने में पैक कर सकता हूँ, ये बहुत जबर्दस पैकिंग हुई, है ना? हाँ, बिल्कुल ही जबर्दस तो, क्योंकि आप जिसे समय और स्थान समझते हैं, वो आपके मन की प्रकृती की वज़े से है, जो वहाँ है, अगर आप अपने तारकिक मन की सीमाओं से परे चले जाएं, तब जो वहाँ है, वो यहाँ है, जो यहाँ है, वो वहाँ है, जो अब है, वो तब है, सब कुछ, टाइम और स्पेस आपके समझ में मिक्स हो जाता है, तो जब ऐसा होता है, अब आप ब्रह्मान से बात नहीं करेंगी, वो लोग जो अपने पडोसियों से बातचीत नहीं करते, वो ब्रह्मान से बात करते हैं,